दोस्तों अब आप किसी भी फ़ोन के अंदर Gaming CPU को इनेबल कर सकते हैं, यानी कि अगर आपके फ़ोन के अंदर गेम सही से नहीं चलता, आपके फ़ोन का जो प्रोसेसर है, जो सीपीयू है, वो बहुत ज़्यादा वीक है, जब भी आप कोई बड़ा गेम खेलते हो जैसे बीजीएमआई, फ्री फायर या फिर कॉल ऑफ ड्यूटी, कोई भी गेम ले लो, जब भी आप अपने मोबाइल में खेलते हो बहुत ज़्यादा गेम लैग करने लगता है, फ़ोन हैंग होने लग जाता है, सही से गेम नहीं चलता, रुक रुक के चलता है। तो ऐसे में दोस्तों आपको करना क्या है, अपने फ़ोन के अंदर ना Gaming CPU को इनेबल कर देना है, जिसके बाद दोस्तों कोई भी आप गेम खेलेंगे, कोई भी बड़े से बड़ा गेम ले लो, कभी भी दोस्तों लैग नहीं करेगा, कभी भी डिवाइस हैंग नहीं होगा, एकदम मक्खन की तरह गेम चलेगा अगर आप अपने मोबाइल के अंदर Gaming CPU को इनेबल कर लिए तो। तो कैसे दोस्तों आप अपने मोबाइल के अंदर या फिर किसी भी मोबाइल के अंदर Gaming CPU को इनेबल करेंगे, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो उसके लिए बस आपको करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है एंड कंटिन्यू गाइस इस वीडियो को देखते रहना है। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कैसे आप किसी भी मोबाइल के अंदर Gaming CPU को इनेबल करेंगे, ताकि जब भी आप अपने मोबाइल फ़ोन में कोई भी बड़े से बड़ा गेम खेलें तो आपका जो गेम है वो एकदम मक्खन की तरह चले, है ना, बिना लैग के, बिना मोबाइल हैंग के, एकदम मक्खन की तरह चले। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, अपने इस मोबाइल के अंदर जो जो सेटिंग मैं बताने जा रहा हूँ उसे करना है। उसके बाद आप देखेंगे आपके मोबाइल में जो Gaming CPU है वो इनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन का जो मेन सेटिंग होता है उसे ओपन कर लेना है, ठीक है। मेन सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन। तो सबसे पहला काम दोस्तों आपको करना है इस साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग को ओपन करना है। अब इस सेटिंग को ओपन करने के बाद आपके मन में यही सवाल आ रहा होगा कि हमें तो अपने मोबाइल में Gaming CPU enable करना है, तो साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर हम क्या करेंगे। तो आपको बता दूं दोस्तों, इसके अंदर एक ऐसी सेटिंग है जो आपके फ़ोन के अंदर ऑन रहेगा और वो जब तक ऑन है तब तक आप अपने फ़ोन के अंदर Gaming CPU को इनेबल नहीं कर सकते, समझ रहे हो। तो सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर आना है, यहाँ पर एक सेटिंग को आपको बंद करना होगा, तभी जाकर आप अपने मोबाइल में Gaming CPU को इनेबल कर पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये रहा टच वाइब्रेशन। ये जो टच वाइब्रेशन है ना दोस्तों, सभी मोबाइल में आप देखेंगे तो ये ऑन मिलेगा। अब ये ऑन है, इसका मतलब ये करता क्या है, मैं यहाँ पर देखो लिखा हुआ है, बता देता हूँ, haptic feedback for tap keyboard and more. यानी कि जब भी हम स्क्रीन पर टच करते हैं तो भाई एक वाइब्रेशन होता है हमारे फ़ोन के अंदर। अब वो वाइब्रेशन दोस्तों आपके फ़ोन का जो सीपीयू है ना, उसे बोल सकते हो हाई परफॉर्मेंस नहीं देने देता, रोक देता है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, ये जो हैप्टिक फीडबैक है यानी कि हैप्टिक वाइब्रेशन है, इसे आपको यहाँ से बंद करना होगा। इसे बंद करने के बाद आपके फ़ोन का जो सीपीयू है वो यहाँ से फ्री हो जाएगा। उसके बाद एक प्रकार से बोल सकते हो ना, काफ़ी ज़्यादा आपको अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। तो उसके लिए आपको इस सेटिंग को यहाँ से बंद कर देना है।
उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है। अब दोस्तों मेन मेन आपको सेटिंग करना है, ठीक है। ये तो जरूरी था इसे बंद करना, इसलिए मैंने आपको बता दिया। इसे बंद करने के बाद जो मेन सेटिंग है उसे ध्यान से आप देख लीजिए। तो उसके लिए आपको नीचे आना है। कई कई फ़ोन में दोस्तों नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है अबाउट फ़ोन, कई कई फ़ोन में ये सेटिंग एकदम ऊपर होता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर इसी अबाउट फ़ोन के अंदर आपको आ जाना है। इसके अंदर आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन, इसके ऊपर क्लिक करना है। अब इसी के अंदर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा बिल्ड नंबर। अब कई कई फ़ोन में दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, M I U I version होता है, तो उसी के ऊपर दोस्तों आपको जो है सात आठ बार क्लिक करना है। फिर आपके फ़ोन के अंदर दोस्तों एक सेटिंग ऑन हो जाएगा जिसे कहते हैं डेवलपर ऑप्शन, ठीक है। तो उसे आपको यहाँ से जो है ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद बैक आएंगे तो अब आपको सिस्टम सेटिंग के अंदर जाना है। इसी में दोस्तों एकदम नीचे हमें देखने को मिल जाता है डेवलपर ऑप्शन, तो इसी सेटिंग को आपको यहाँ से ओपन कर लेना है। अब इसे ओपन करने के बाद इस सेटिंग के अंदर हमें तीन ऐसे फीचर हैं जिसे दोस्तों मतलब कि बोल सकते हो ना ऑन करना पड़ेगा, जिसे ऑन करने के बाद दोस्तों जो Gaming Performance है, जो Gaming CPU है, वो आपके फ़ोन के अंदर इनेबल होगा, ठीक है। तो पहले हमने एक सेटिंग कर लिया, अब तीन सेटिंग यहाँ पर करेंगे, टोटल चार सेटिंग हो जाएगा। तो यहाँ पर तीन सेटिंग कौन सा करना है ध्यान से आप देख लीजिए। तो सबसे पहले यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। जैसे दोस्तों आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लॉगर बफर साइज। अब ये जो सेटिंग है दोस्तों आप देखेंगे तो आपके फ़ोन के अंदर 64K पर सेट होगा। अब ये दोस्तों 64K पर सेट है तो ऐसे में आपको उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा जितना दोस्तों बड़े से बड़े गेम जो है, जितना मतलब बड़े से बड़े गेम को खेलने के लिए चाहिए होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एकदम जो लो गेम होते हैं उन्हें आप खेल सकते हैं, लेकिन अगर आपको कोई बड़ा गेम खेलना है हाई परफॉर्मेंस वाला तो ऐसे में आपको इसे फोर एम पर सेट करना होगा। फोर एम पर इसे सेट कर देंगे तो इसका मतलब ये है कि जो भी बड़े से बड़ा गेम है उसे आप अपने फ़ोन के अंदर खेलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, एकदम मक्खन की तरह गेम चलेगा, ठीक है। तो इस सेटिंग को आपको यहाँ पर करना है। उसके बाद आपको यहाँ से जो है स्क्रॉल डाउन करके वापस से नीचे की तरफ चले आना है, ठीक है। जैसे आप यहाँ से वापस से नीचे आएंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा window animation scale, transition animation scale, animator duration scale, ये दूसरे नंबर का यहाँ पर सेटिंग है, ठीक है, डेवलपर ऑप्शन का दूसरा सेटिंग। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, ये पॉइंट फाइव एक्स पर आपके फ़ोन में सेट होगा। आपके फ़ोन में कई कई लोगों के फ़ोन में ये भी हो सकता है कि ये वन एक्स पर सेट हो, वन पॉइंट फाइव एक्स पर सेट हो, ठीक है। तो इसे कुल मिलाकर आपको जो है यहाँ से ऑफ कर देना है, ठीक है। ये पूरा जो सेटिंग है इसे आपको यहाँ से बंद कर देना है। अगर आप हाई परफॉर्मेंस चाहिए अपने फ़ोन में तो इस सेटिंग को आपको यहाँ से बंद करना होगा, ठीक है। इस सेटिंग को बंद करने के बाद वापस से आपको यहाँ से स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको तीसरे नंबर का सेटिंग देखने को मिल जाता है, force four X M S A A.
अब ये जो सेटिंग होता है दोस्तों ये गेमिंग के लिए ही बनाया गया है, यानी कि अगर आपके फ़ोन के अंदर लो सीपीयू है, कम जीबी का रैम है, तो ऐसे में आपको ये जो सेटिंग है इसे बस ऑन कर देना है। इसे ऑन करने के बाद आपके फ़ोन का जो परफॉर्मेंस है ना वो पहले के मुकाबले चार गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा। जिसके बाद दोस्तों जब आप गेम खेलोगे, यहाँ पर फोर एक्स इसका नाम ही है, यानी कि चार गुना ज़्यादा जो है परफॉर्मेंस बढ़ जाएगा सीपीयू का। और जब भी आप गेम खेलोगे तो गेम थोड़ा सा भी रुकेगा ही नहीं, एकदम मक्खन की तरह स्मूथ चलेगा, समझ लो। तो इस सेटिंग को भी आपको यहाँ से ऑन कर देना है। तो हमने इस डेवलपर ऑप्शन के अंदर टोटल तीन सेटिंग कर ली है, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, अपने मोबाइल में लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक अप्लाई करना है, जिसके बाद आप देखेंगे आपके मोबाइल में जो Gaming CPU है वो इनेबल हो जाएगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन में करना क्या होगा, ये एक छोटा सा app डाउनलोड करना पड़ेगा। उसके बाद आपको इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। इसे डाउनलोड करने का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप जो है लेकर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर देखने को मिलेगा अल्ट्रा बूस्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है और इसे यहाँ से एक्टिवेट कर देना है, ठीक है। ये एक्टिवेट होते ही आपके फ़ोन के अंदर जो Gaming CPU है वो इनेबल हो जाएगा। इनेबल होने के बाद अब आपको यहाँ पर ऐड गेम के ऊपर क्लिक करना है। जो गेम दोस्तों आप खेलते हो, ठीक है, जैसे बीजीएमआई, फ्री फायर, जो भी गेम खेलते हो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। आप देखेंगे आपका जो गेम है वो यहाँ पर आ जाएगा। इस प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पर पूरा ट्रिक अप्लाई करना है और जब भी आपको गेम खेलना हो एक बार इस पर टैप कर देना है। उसके बाद ये ऑटोमेटिक आपके गेम को पूरी तरह से ऑप्टिमाइज कर देगा। ऑप्टिमाइज करने के बाद दोस्तों आप नॉर्मली जो गेम है उसे अपने फ़ोन के अंदर खेल सकते हैं, समझ रहे हो। कंप्लीट हो गया। बस आपको यहाँ से होम पेज पर आ जाना है। होम पेज पर आने के बाद दोस्तों अब आप नॉर्मली यहाँ से गेम को प्ले कर सकते हैं। थोड़ा सा भी गेम लैग नहीं करेगा, हैंग नहीं करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, समझ रहे हो। तो इस प्रकार दोस्तों आप अपने मोबाइल के अंदर जो Gaming CPU है उसे इनेबल कर सकते हैं, परफॉर्मेंस को बढ़ा सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। Thank you दोस्तों, बाय बाय एंड टेक केयर।